दोस्तों, वैसे तो Apple कोई भी अपने प्रोडक्ट्स या फिर ऐप्स को बाकी सभी ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए नहीं लॉन्च करता है, जैसे कि Android या फिर कोई भी और ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए लॉन्च नहीं करता है। पर ये अभी चेंज हो रहा है पिछले कुछ समय से, और इस बार दोस्तों Apple ने लॉन्च कर दिया है अपना Apple TV plus का जो ऐप था, सिर्फ Apple डिवाइसेस के लिए अवेलेबल था ऑफकोर्स, और वो अभी Android के भी लिए अवेलेबल रहेगा। मतलब आपके पास कोई भी अगर Android डिवाइस है, Android फ़ोन है, तो उसमें आप ये ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो और ये सर्विस को आप यूज़ कर सकते हो। और वैसे भी Apple TV सर्विस आप लोगों को पता है बहुत ज़्यादा पॉपुलर है इंडिया में, तो ये अब आप Android डिवाइसेज में भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और मैं बता दूं, ये ऐसे पहली बात नहीं है, पहली बार नहीं है, ऐसा और भी बहुत बार हो चुका है, दो तीन बार। इससे पहले दोस्तों फेस टाइम जो है Apple का, वो भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, उसको दोस्तों शेयरेबल बना दिया गया था। मतलब कि अगर आप फे, फेस टाइम कॉल कर रहे हो तो उस लिंक को आप शेयर कर सकते हो और उस लिंक के ज़रिए कोई और भी लोग ज्वाइन कर सकता है, और उसको कोई ऐप वगैरह डाउनलोड करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट ब्राउज़र से ही ज्वाइन कर सकता है। और उससे पहले दोस्तों Android के लिए आईट्यून्स का भी ऐप को भी प्ले स्टोर में लॉन्च कर दिया था Apple ने। तो ऐसे ऐसे काम कर रहा है Apple आजकल, नए अपने जो प्रोडक्ट्स है वो सभी बाकी सभी ऑपरेटिंग सिस्टम में भी डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, तो जो कि बहुत ही अच्छी बात है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग Apple प्रोडक्ट्स को यूज़ कर पाएंगे इस ये सभी प्लान की मदद से। तो ये था दोस्तों इसी Apple TV के बारे में। आप लोग मुझे बताओ कि आप लोग Apple TV plus को यूज़ करते हो या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो वेल दोस्तों इतना ही था इस वीडियो में, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई। अगर पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करना और कमेंट में बताना अपने ओपिनियन इस वीडियो के बारे में। और मेरे बारे में और कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं हर एक क्वेश्चन की रिप्लाई जरूर करता हूँ। और शेयर करो इस वीडियो को सभी के साथ, और चैनल पर नए आए हो तो चैनल के सब्सक्राइब बटन को दबाकर तोड़ डालना, क्योंकि मैं इसे latest tech updates in detail daily लेकर आता था, जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं चाहोगे मिस करना। और दोस्तों हम लोग बहुत ज़्यादा करीब है टू के सब्सक्राइबर्स के लिए, जैसे कि आप लोग स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हो, तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।